हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं sai techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आप लोगों के काफी सारे कमेंट आ रहे हैं मदरबोर्ड के आइडेंटिफिकेशन को लेकर के, मदरबोर्ड की पहचान को लेकर के कि हम कैसे जानें कि ये मदरबोर्ड कौन सा Generation का है, ये मदरबोर्ड पर कौन सा प्रोसेसर लगेगा, या फिर प्रेजेंट टाइम में जो भी हम प्रोसेसर यूज कर रहे हैं उसके अलावा अगर हम उसको अपग्रेड करना चाहते हैं तो हम कौन-कौन सा प्रोसेसर लगा सकते हैं, या ऊपर के वर्जन में हम कौन-कौन से प्रोसेसर के साथ हम अपग्रेड कर सकते हैं। इस टाइप के बहुत सारे सवाल आ रहे हैं आप लोगों के कमेंट में, उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। जैसे मान लीजिए ये हमारे पास मदरबोर्ड है, ये दो मदरबोर्ड है, तो हम कैसे जानें कि इसके अंदर कौन सा मदरबोर्ड लगेगा, या फिर हमारे पास मान लीजिए कोई भी ये मदरबोर्ड है जिसमें मैं I three use कर रहा था, लेकिन हमें अब ऊपर का कोई भी वर्जन का प्रोसेसर हमें यूज करना है, तो कौन सा प्रोसेसर इसके अंदर ऊपर वाला वर्जन लगेगा, कौन सा लगा सकते हैं। इस टाइप का कंफ्यूजन हमेशा बना रहता है, जिसके बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे और पूरा का पूरा कंफ्यूजन को जो है हम खत्म करने की कोशिश करेंगे। तो समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो बहुत ही काम की होने वाली है आपके लिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं। तो आइए दोस्तों समझते हैं कि हमें कैसे पहचान करना है कि ये मदरबोर्ड कौन सा है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमारे हाथ में दो मदरबोर्ड है, एक है बायोस्टार जो काफी छोटा है अगर इस तरीके से देखेंगे तो, और ये है आसूस का, साइज का बहुत ही ज्यादा डिफरेंसेस है, और ये पता नहीं कि ये मदरबोर्ड कौन सा है अगर ऐसे देखेंगे तो, और इसमें कौन सा प्रोसेसर लगेगा उसके लिए जानना है। तो बड़ा ही सिंपल है। मान लीजिए अगर हम इस बोर्ड के अंदर देखना चाहें तो इसका मॉडल नंबर होता है, वो मॉडल नंबर हर किसी मदरबोर्ड पर जो प्रोसेसर होता है उसके आसपास कहीं ना कहीं लिखा होगा, या फिर साइड में कहीं ना कहीं जरूर लिखा होगा। अगर कहीं नहीं लिखा होगा तो बैक साइड में जो है कोई ना कोई स्टिकर लगा होता है। जैसे कि इसके अंदर आप देख सकते हैं यहां पर स्टिकर लगा हुआ है, इस स्टिकर पर भी लिखा हुआ है और यहां पर भी लिखा हुआ है। तो इस तरीके से जो है कहीं ना कहीं जरूर लिखा हुआ रहेगा। अगर इस तरीके से लिखा हुआ कहीं पर भी नहीं मिल रहा है तब आपको एक एक्सपर्ट की सलाह लेनी होगी, उसके बाद ही जाकर के आप अपग्रेड कर पाएंगे। लेकिन 99% मदरबोर्ड पर कहीं ना कहीं जरूर लिखा होता है, ये आपको ध्यान देना होगा। जैसे अगर इस मदरबोर्ड की बात करें तो यहां पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं Asus H six one M dash K, ये इसका मॉडल नंबर हुआ कंपनी के साथ में। और दूसरे की अगर हम बात करें तो इस पर भी लिखा हुआ है, एक तो बायोस्टार का जो है यहां पर ब्रांड का लोगो है, और उसके बाद जो लिखा हुआ है एल जी ए इक्यावन पचपन, ये जो है ये सॉकेट का नंबर है। और उसके अलावा जो है यहां पर एक स्टिकर लगा हुआ है, आप ये देख सकते हैं, जिस पर लिखा हुआ है H six one M G V three.
ये इसका मॉडल नंबर है। तो इस तरीके से आप इसका मॉडल नंबर देख पाएंगे और इस मॉडल नंबर से ही आपको पता लगेगा कि इसके अंदर कौन-कौन सा प्रोसेसर लग पाएंगे। तो अब आपको नेट का सहारा लेना होगा, गूगल का सहारा लेना होगा। उसके लिए आइए हम चलते हैं लैपटॉप पर और देखते हैं कैसे हम पता करेंगे इसको। तो यहां पर गूगल पर आने के बाद जो है सबसे पहले आपको उस ब्रांड का, जिस ब्रांड का, जिस कंपनी का आपका मदरबोर्ड है उसका नाम टाइप करना होगा। मान लीजिए सबसे पहले हम बायोस्टार और एच सिक्स वन ये नीचे टाइप कर रखा हुआ है, आप ये देख सकते हैं Biostar H six one M G V three motherboard. यही मदरबोर्ड ये है जो अभी नेट पे दिखा रहा है, वही मदरबोर्ड जो है ये है। इस पर आप जो है इंटर करेंगे तो उसके बाद जिस कंपनी का मदरबोर्ड है उसी का साइट आप देखेंगे यहां पर जो है W W dot Biostar dot com यहां पर दिखाई दे रहा है। आप इस पर जो है क्लिक करेंगे और यहां पर आ जाएंगे। यहां पर कुछ जो मेन मेन इंफॉर्मेशन है वो आपको यहीं पर मिल जाता है। बायोस्टार के साइट पर दिखा रहा है सॉकेट जो है एल जी ए ग्यारह पचपन लगेगा, यानी ग्यारह पचपन वाला प्रोसेसर आपका जो है इसके अंदर लगेगा। और उसके नीचे यहां पर दिख रहा है support the Intel third generation and second generation and core I seven, I five, I three, यानी कि इसके अंदर जो प्रोसेसर लगेगा generation wise, generation third generation का या फिर सेकेंड Generation का लगेगा, और वो I three, आई फाइव और आई सेवन तक आप इसको अपग्रेड कर सकते हैं। अगर इस मदरबोर्ड पर जो है आपने I three का प्रोसेसर लगा रखा है थर्ड Generation का, तो थर्ड Generation का ही आप आई सेवन का भी प्रोसेसर इसके अंदर लगा करके चला पाएंगे। और वो प्रोसेसर कौन-कौन सा नंबर हो सकता है उस पर एग्जैक्ट जाना है तो उसके लिए आप यहां पर आ सकते हैं। ये सीपीयू सपोर्ट दिखा रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर सारे प्रोसेसर और उसके नंबर्स आपको दिखाई देंगे और उसका वाटेज वगैरह, फ्रीक्वेंसीज वगैरह सारा यहां पर दिखाई देगा। यानी कि अगर आप I three use कर रहे थे तो आई सेवन का ये सैंतीस सत्तर एस प्रोसेसर आप इस पर यूज कर सकते हैं, या फिर उसके नीचे ये आई फाइव के इतने सारे प्रोसेसर जो है आप इसके अंदर लगा सकते हैं। तो इस तरीके से आपको पता लग जाता है कि इसके अंदर कौन-कौन सा प्रोसेसर आप जो है लगा सकते हैं। कोई भी डाउन वर्जन अगर आप यूज कर रहे हैं इसके अंदर, पेंटियम का ये सब अगर आप यूज कर रहे हैं, बीस बीस बहुत चला करता था, इस मदरबोर्ड पर अगर आप यूज कर रहे हैं तो इसी मदरबोर्ड पर आप आई सेवन तक का प्रोसेसर आप लगा करके आप इस मदरबोर्ड को यूज कर पाएंगे। तो यहां से बिल्कुल भी इजीली आपको पता लग गया। उसी प्रकार से अगर आपको दूसरे की अगर हम बात करें, ये आसूस का है, अगर इसको देखना है तो सभी की वेबसाइट थोड़ी सी खुलने का तरीका अलग होता है, जो चीजें लिखी हुई है वो थोड़ा इधर उधर होता है, लेकिन चीजें सब में मिल जाती हैं। उसी के हिसाब से अगर हम यहां पर देखें आसूस का H six one M DOS K, ये मदरबोर्ड ऊपर आ गया है, देख सकते हैं। इंटर करेंगे तो यहां पर सबसे पहले आप देख सकते हैं asus.com पर ही जाएंगे, पहला वेबसाइट, यहां पर आ जाएंगे और यहां पर आप देख सकते हैं वो सारी चीजें यहां पर इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। टेक स्पेस चाहिए, इसका टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस चाहिए तो ये सारी की सारी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं। और उसके बाद सपोर्ट पर अगर आप आते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर है सीपीयू एंड मेमोरी सपोर्ट। जब आप यहां पर क्लिक करेंगे तो यहां पर सीपीयू के बारे में सारा का सारा लिख रहा है, यानी कि इस मदरबोर्ड के अंदर जो आपका ये आसूस का मदरबोर्ड है इसकी हम बात कर रहे हैं, इसके अंदर जो है आप सेलेरॉन जी चार सौ सत्तर से लेकर के और आप आगे ये आई थ्री के सारे प्रोसेसर हैं, आई फाइव के सारे प्रोसेसर हैं, इस तरीके से आगे बढ़ते चले जाएंगे आपको आई सेवन के इतने सारे प्रोसेसर नजर आएंगे। ये सारे प्रोसेसर जो है ये मात्र एक मदरबोर्ड पर आपको जो है सपोर्ट करेगा। तो अगर पुराना आपका कोई भी मदरबोर्ड इस टाइप का है जिसमें आप सेलेरॉन यूज कर रहे थे, यानी कि कोई भी बहुत ही पुराना वर्जन, आप कोई भी बहुत ही पुराना सीपीयू प्रोसेसर आप यूज कर रहे थे, आप उसको अपग्रेड करना चाहते हैं, ज़्यादा पैसा आपके पास नहीं है, तो आप यहां से इस तरीके से देख करके और आप जो है यहां से इस तरीके से आप जो है उसको अपग्रेड कर सकते हैं। अगर बहुत ही डाउन है तो आप उसको I three, I five, I seven तक लेकर के जा सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है Generation का कि आपको कौन सा Generation का जो है आपको प्रोसेसर लगाना है। जैसे कि कोर आई फाइव तेईस नब्बे टी लगेगा तो ये सेकेंड Generation का है, यानी कि टू से जो स्टार्ट होगा वो सेकेंड Generation, थ्री से स्टार्ट होगा कोई भी प्रोसेसर का नंबर तो थर्ड Generation का होता है, फोर से स्टार्ट होगा तो वो फोर्थ Generation का होता है। इसी प्रकार से Generation जो है आपका बदलता रहता है इस तरीके से। इसके अंदर आप देख सकते हैं ये गीगाबाइट का यानी कि मदरबोर्ड है और यहां पर लिखा हुआ है जेड फोर नाइनटी एम। तो इसको अगर हमें चेक करना है, ये बिल्कुल भी लेटेस्ट है, मान लीजिए हम यहां पर देखते हैं और सबसे पहले ये किस कंपनी का है, गीगाबाइट। तो हम सबसे पहले यहां पर गीगाबाइट और आगे Z four ninety M, Z four ninety M आप देख सकते हैं नीचे आ गया। इस पर हम इंटर करते हैं, सबसे पहला वाला ही हम उठाएंगे तो यहां पर यह पेज खुल करके आएगा। काफी सारी इंफॉर्मेशन आपको यहीं पर मिल जाएंगी। बाकी नीचे जाएंगे तो इस मदरबोर्ड से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको यहीं पर देखने को मिल जाएगी। स्पेसिफिकेशंस देखना है तो आपको यहां से स्पेसिफिकेशन पर क्लिक करके देखना होगा। और प्रोसेसर का अगर आप सपोर्ट देखना चाहते हैं तो आप इस सपोर्ट पर क्लिक कीजिए।
और यहाँ पर जो है आपको ये सीपीयू सपोर्ट पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं इलेवेंथ Generation और टेंथ Generation के प्रोसेसर इस मदरबोर्ड पर लगेगा और यहाँ पर वो सारे नंबर्स जो है सीपीयू के दिए हुए हैं जो मॉडल आप इसके अंदर यूज कर पाएंगे। तो इस तरीके से दोस्तों बहुत ही आसान है किसी भी मदरबोर्ड के बारे में जानना, उसके जनरेशंस को जानना, उस हिसाब से जो है आप मदरबोर्ड को अपग्रेड कर सकते हैं, अपने कंप्यूटर या फिर अपने सीपीयू को अपग्रेड कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट पे बताएं और अगर वीडियो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी इंफॉर्मेशन लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।